नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका हमारे चैनल Acha Ghar Home Plan में स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं 25 बाई 50 फीट का बहुत ही शानदार नक्शा। दो कमरों का टोटल ये प्लान रहेगा। पूर्वमुखी मकान का ये प्लान है। वीडियो देखने से पहले आपको बता देते हैं, पूर्वमुखी का मकान का ये पूरा प्लान है। East facing home plan with वास्तुशास्त्र। 25 बाई 50 का है, मतलब साढ़े बारह सौ स्क्वायर फीट का टोटल आपका वर्क रहेगा, यानी कि टोटल घर बनने में साढ़े सौ बारह सौ स्क्वायर फीट एरिया कवर किया जाएगा। ठीक है, सबसे पहले देखिए, सिर्फ इसके आगे से मेन रोड जा रही है और तीनों तरफ अदर प्रॉपर्टी है, दूसरों के मकान है। तो हम ना तो तीनों तरफ कोई खिड़की दे सकते हैं, ना दरवाजा दे सकते हैं। तो अगर आपका भी ऐसा प्लाट है और आप वास्तु के अनुसार घर बनाना चाहते हैं तो आप ये वीडियो देख सकते हैं, आपके बहुत काम का वीडियो रहेगा। तो सबसे पहले आगे इसकी प्लाट की जो चौड़ाई रहेगी वो 25 फीट है, यहाँ से लेकर यहाँ तक 25 फीट चौड़ाई है। ठीक है, सेम 25 फीट प्लाट पीछे से चौड़ा है, यानी कोई कॉर्नर एक्स्ट्रा बढ़ा हुआ नहीं है, कोई वास्तु दोष नहीं है, कॉर्नर वगैरह बढ़े हुए नहीं है, तो उस हिसाब से बराबर इसकी चौड़ाई है। लंबाई भी आपकी 50 फीट है और इधर भी 50 फीट है। तो अगर लंबाई बराबर है मतलब आपका पूरा जो प्लाट है वो एकदम सही है, कोई भी तरह का कॉर्नर वगैरह बढ़े हुए या कटे हुए नहीं है। ठीक है, तो सबसे पहले पूर्वमुखी घर है, ईस्ट फेसिंग Home Plan है, तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि घर में वेंटिलेशन परफेक्ट हो, सेकंड वास्तु परफेक्ट हो, तभी आपको परफेक्ट घर बना पाएंगे। तो मेन दरवाजा आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक हमने आपका इस ईशान कॉर्नर के अंदर दे दिया है। जैसे आप अंदर एंटर करते हैं तो आप देख रहे हैं ये पार्किंग एरिया है गाड़ी के लिए। 11 फीट यहाँ से लेकर यहाँ तक 11 फीट चौड़ा है, 16 फीट 3 इंच में आराम से आपकी कार पार्क हो सकती है। इतना पार्किंग का बे, सबसे बेटर स्पेस होता है। ठीक है, और उसके बाद में देखिए बाहर की तरफ सीढ़ियाँ दे दी गई है, 4 इंच छोड़कर दीवार आपकी सीढ़ियाँ हैं, पूरी वास्तु के अकॉर्डिंग सीढ़ियाँ दी गई है, क्योंकि अगर आपको बाहर सीढ़ियाँ रखनी है तो आपका यही ऑप्शन है। अगर आप अंदर रखेंगे तो वो दक्षिण पश्चिम आपके घर का वास्तु देखकर उसको डिसाइड किया जाएगा। तो बाहर आपको सीढ़ी रखनी है तो इधर रखे, कभी भी ईशान कॉर्नर में सीढ़ी ना रखे। तो ये सीढ़ियाँ हो गई। उसके बाद में देखिए आप अंदर एंटर करते हैं तो यहाँ पर आपकी सीढ़ियाँ लग रही है, क्योंकि ईशान कॉर्नर आपका नीचा रहेगा वास्तु के अकॉर्डिंग। हमारे प्लान की यही खासियत होती है, प्लान के साथ में आपको पूरा वास्तु टिप्स दी जाती है ताकि आप बेटर और परफेक्ट घर बना सकें, क्योंकि हमें पता है घर बार बार नहीं बनता है। तो ये आपकी सीढ़ियाँ हैं, अंदर आप एंटर करते हैं, ये आपका बरामदा दिया गया है। 6 फीट 9 इंच की चौड़ाई है, 9 फीट 6 इंच की लंबाई है, तो बड़ा सारा बरामदा है। आराम से आप बरामदे में बाहर बैठ सकते हैं, घर की महिलाएं कोई भी चुगने बिनने का काम कर सकती है, न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं, चाय पानी का लुत्फ उठा सकते हैं। बरामदा होता है तो काफ़ी काम आता है। तो बाहर आपका ये बरामदा है, अच्छी रोशनी रहेगी, हवादार बरामदा रहेगा। उसके बाद में देखिए मेन दरवाजा हमने यहाँ पर दिया है। मेन दरवाजा आपका इधर से दिया गया है, यानी कि उत्तरमुखी दरवाजा दे दिया है। घर आपका पूर्वमुखी है, मगर बरामदे से हमने इधर आपका उत्तरमुखी दरवाजा दे दिया है। यहाँ तक आपका ईशान कॉर्नर कंप्लीट हो जाता है, इस यहाँ तक, इस एरिया तक। उसके बाद में आपका वायव्य कॉर्नर चालू हो जाता है। तो उसके बाद आप अंदर एंटर करते हैं तो ये आपका लिविंग एरिया दिया गया है, 16 बाई 16 फीट का, 16 फीट चौड़ाई है, 16 फीट लंबाई है। तो काफ़ी बड़ा लिविंग एरिया है, जिसको घर का आंगन या हॉल भी आप कह सकते हो, या इसको आपका पूरा हॉल रहेगा। यहाँ पर आपके सोफे वगैरह आप सेट कर सकते हो। डाइनिंग टेबल, खाने की जो डाइनिंग टेबल है यहाँ सेट हो जाएगी। पूजा घर आपका घर का मंदिर यहाँ सेट होगा। आप ओपन पूजा घर रख सकते हैं, लकड़ी मार्बल के बहुत प्यारे सुंदर और अच्छे से पूजा घर बने बनाए मार्केट में आते हैं, आप स्थापित कीजिए। बट पूरे वास्तु के अकॉर्डिंग आपका जो ईशान कॉर्नर है, नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में यहाँ पर एक खिड़की हमने फ्रंट में दे दी है, एक आंगन की खिड़की हमने बरामदे की तरफ दे दी है ताकि आंगन का वेंटिलेशन हो। उसके बाद भी देखिए एक यहाँ पर ओटीएस रखा गया। ये जो आप ब्लू कलर में लाइनिंग में देख रहे हैं, ये आपकी छत पर जाल लगेगा, यानी कि आपके इधर देखिए अदर प्रॉपर्टी है, दूसरों का मकान है, इधर भी दूसरों का मकान है, दक्षिण में दूसरों का मकान, पश्चिम में दूसरों मकान, उत्तर में दूसरों का मकान। तो घर का वेंटिलेशन करने के लिए आप बीच में जाल देने के बजाय हमने कॉर्नर में दिया है ताकि काफ़ी आपके स्पेस आपका बचा रहे और अच्छे से वेंटिलेशन हो। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक बड़ा सारा जाल दे दिया गया है, अच्छी रोशनी और हवा आएगी पूरे आंगन में और वेंटिलेशन परफेक्ट रहेगा। ठीक है, यहाँ डाइनिंग टेबल लगेगी। उसके बाद देखिए यहाँ पर हाथ धोने के लिए वॉश बेसिन, इस जगह का उपयोग करते हुए वॉश बेसिन दिया गया है। फिर ये आप अंदर एंटर करेंगे तो ओपन किचन है, यानी आप दरवाज़ा लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, बट पूरा वास्तु के अकॉर्डिंग दीवार हमने दोनों तरफ से दे दी है, तो आपका वास्तु अग्निकोण बढ़ा नहीं है और वास्तु के अकॉर्डिंग हो गया। ग्यारह बाई ग्यारह फीट नौ इंच की चौड़ाई है और आठ फीट साढ़े चार, ये आठ फीट साढ़े चार इंच आपकी इसकी लंबाई रहेगी। तो यहाँ पर आपका रसोई घर बनेगा। रसोई घर की एक खिड़की आपके बाहर सीढ़ियों के नीचे हॉल में खुल जाएगी। आप चाहें तो एक खिड़की इधर भी दे सकते हैं पार्किंग की तरफ, बेटर आपका रसोई का वेंटिलेशन रहेगा। आप समझ गए होंगे यहाँ तक प्लान। तो बस यहाँ पर आपको यही कहना है, ऐसे प्लान आपको सिर्फ हमारे चैनल पर ही मिलते हैं पूरे वास्तु के अकॉर्डिंग, क्योंकि हमें ही पता है घर बार बार नहीं बनता है और ज़िंदगी भर की कमाई लगती है इसमें। तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, अन्य लोगों में भी शेयर करें। अब चलते हैं आगे प्लान में। अब देखिए आगे प्लान ये है कि आपके लिविंग डाइनिंग एरिया से क्रॉस करते हुए सामने आप एंटर करेंगे तो दोनों तरफ हमने दो कमरे रखे हैं। ये 12 फीट 3 इंच की चौड़ाई है, 10 फीट की लंबाई में एक कमरा यहाँ पर है और एक कमरा यहाँ, यानी एक दरवाजा यहाँ लगेगा कमरे का, एक दरवाजा यहाँ लगेगा। ये 10 फीट 6 इंच की चौड़ाई है, 10 फीट की लंबाई है। ठीक है, दो कमरे हैं।
दोनों कमरों की खिड़की पीछे दी गई है क्योंकि अदर प्रॉपर्टी बट डेढ़ फीट का हमने ओपन स्पेस रखा है पीछे, यानी कि ओटीएस रह जाएगा आपका, ओपन स्पेस रहेगा। पूरी एक गैलरी रखी है ताकि दोनों कमरों की खिड़की खुल सके, वेंटिलेशन हो। क्योंकि दोनों कमरे हैं, इधर अदर प्रॉपर्टी, तीनों तरफ अदर प्रॉपर्टी है, तो खिड़की आप कहाँ खोलोगे, क्योंकि हमारे जो प्लाट की चौड़ाई है वो पच्चीस फीट है, तो चौड़ाई भी कम है, तो खिड़की खोलने के लिए वेंटिलेशन के लिए पीछे डेढ़ फीट का स्पेस छोड़ा गया है। आप चाहें तो किसी भी रूम से पीछे जाने का दरवाज़ा रख सकते हैं। अगर प्लाट थोड़ा लंबा है आपका तो इस डेढ़ फीट को आप दो तीन चार पाँच अपने हिसाब से आप बढ़ा सकते हैं ताकि अच्छा वेंटिलेशन और मिल सके। ठीक है, उसके बाद इस रूम में हमने ये मास्टर बेडरूम है, इस रूम में एक अटैच लेट बाथ दे दिया है, वास्तु के अकॉर्डिंग अटैच लेट बाथ दिया गया है। यहाँ पर ड्रेस चेंज वगैरह करने के लिए स्पेस रखा गया है। उसके बाद में देखिए यहाँ पर आपका कॉमन लेटरिन बाथरूम है। कॉमन लेटरिन बाथरूम वास्तु के अकॉर्डिंग है, ईशान कॉर्नर में नहीं है। ईशान कॉर्नर ये होता है आपका, तो कॉमन लेट बाथ है वो आपका वास्तु के अकॉर्डिंग है। ये भी लेट बाथ वास्तु के अकॉर्डिंग, ये भी वास्तु के अकॉर्डिंग है। ये आपका छः फीट नौ इंच की लंबाई है, छः फीट नौ इंच की चौड़ाई है, पूरा वास्तु के अकॉर्डिंग दिया गया है। यहाँ पर अंदर ही हमने वाश बेसिन दिया है, पोर्ट वगैरह आपका जो टॉयलेट का यहाँ लग जाएगा। तो पूरा वास्तु का ध्यान रखते हुए हमने दिया है। टीवी आपकी वास्तु के अकॉर्डिंग आप यहाँ लगा सकते हैं। हर एक चीज़ को बारीकी से ध्यान रखा गया है, बेटर प्लान रेडी किया गया है मेहनत करके। तो ऐसे प्लान देखते रहिए और अपने घर को परफेक्ट बनाइए। हमेशा अपने Ghar Ka Naksha वास्तु के अकॉर्डिंग ही बनाइए और अपने आप कभी भी नक्शा बनाकर घर का निर्माण ना करें, क्योंकि वास्तु का बहुत बारीकी से ध्यान रखना पड़ता है, तभी परफेक्ट आपका घर बन पाता है। तो अच्छे वास्तुशास्त्री से ही अपने घर का नक्शा बनवाइए। आप हमारी सेवा लेना चाहते हैं व्हाट्सएप पर मेसेज कर सकते हैं या किसी भी अपने स्थानीय वास्तुशास्त्री से आप अपने घर का नक्शा बनवाकर निर्माण करें। धन्यवाद।